आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में हमें ये रिएक्शन सीक्वेंस दिया गया है। इसे Dr. Sandy Robertson ने वर्क किया था इस पर, और हमें यहाँ पर तीन अलग अलग क्वेश्चन दिए गए हैं। पहला क्वेश्चन ये है, दूसरा यहाँ पर ये है, तीसरा यहाँ पर ये है। इनमें अलग अलग प्रोडक्ट के बारे में पूछा जा रहा है। तो पहले तो हम लोग ये रिएक्शन करके देखते हैं। हमारे पास ये यहाँ पर रिएक्टेंट है, यानी कि एथिल बेंजीन। तो हम लोग ये रिएक्शन करके देखते हैं। यहाँ पर ये हमारा रिएक्टेंट है बेंजीन, इस पर C S two C S three. सबसे पहले इसने इसकी रिएक्शन कराई है विथ एन ब्रोमो सक्सीनामाइड यानी कि एन बी एस। तो यहाँ पर एलाइलिक कार्बन जो ये है इस पर ब्रोमीन का सब्स्टिट्यूशन हो जाएगा, तो हमें मिलेगा कुछ इस तरह का product C H B R C H three. ये हमारा ए है। इसने आगे बोला है कि आगे हम इसकी रिएक्शन कराएंगे विथ अल्कोहलिक के ओ एच। तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर हो जाएगा एलिमिनेशन और हमें मिल जाएगी एल्कीन, जो कि कुछ इस तरह होगी C H double bond C H two. ये हमारे यहाँ पर प्रोडक्ट बी हो गया। इसने बोला है कि जब हम इसकी आगे रिएक्शन कराएंगे with bromine in presence of carbon tetrachloride, तो यहाँ पर होता है एडिशन रिएक्शन और हमें जो प्रोडक्ट मिलेगा वह कुछ इस तरह होगा सी एच, यहाँ पर भी सी एच टू, यहाँ पर आ जाएगा बी आर और इस कार्बन पर भी आ जाएगा बी आर। तो ये हमारा इस रिएक्शन प्रोडक्ट हो गया सी। अब इसने बोला है कि जब हम सी की रिएक्शन करा देते हैं विथ यहाँ पर अल्कोहलिक के ओ एच है और साथ में है एन ए एन एच टू, तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर एक बार फिर से एलिमिनेशन हो जाएगा और हमें मिल जाएगी एल्काइन यानी कि बेंजीन, यहाँ पर C triple bond C H. ये हमारा रिएक्शन प्रोडक्ट हो गया डी। अब बोला इसने कि अगर हम डी पर रिएक्शन करा दें विथ H G S O four यानी कि मर्क्यूरिक सल्फेट साथ में डाइल्यूट एच टू एस ओ फोर, तो हम जानते हैं कि अल्काइन पर होता है इसकी प्रेजेंस में हाइड्रोलिसिस। तो यहाँ पर हमें वाटर का एडिशन करना है। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, यहाँ पर ओ एच इस पर ऐड करेंगे, यहाँ पर एच इस पर ऐड करेंगे, तो हमें जो प्रोडक्ट मिलेगा यहाँ पर C H O H double bond C H two. यह है इनॉल, क्योंकि यहाँ पर अल्कीन है और अल्कोहल भी है, तो इसका हो जाएगा टॉटोमराइजेशन।
तो टॉटोमराइजेशन क्या होगा? इस H के इलेक्ट्रॉन पहले इस बॉन्ड पर और उसके बाद इस कार्बन पर आ जाएँगे तो हमें अपना प्रोडक्ट मिल जाएगा, जो कि होगा एसिटोफिनोन। बेंजीन, यहाँ पर सी ओ सी एच थ्री ये हमारा रिएक्शन में प्रोडक्ट ई हो गया। इसने आगे बोला था, अगर हम डी की रिएक्शन करा दें with H O C L excess of hypochlorous acid तो यहाँ पर क्या होगा? यह हमारा न्यूक्लियोफाइल की तरह वर्क करेगा और ये इलेक्ट्रोफाइल की तरह। तो न्यूक्लियोफाइल यहाँ पर ऐड होगा इस कार्बन पर, क्योंकि यहाँ पर केटायन ज़्यादा स्टेबल बनेगा बेंजीन की वजह से। तो जो हमारा प्रोडक्ट होगा यहाँ पर, वह होगा बेंजीन। यहाँ पर एक कार्बन, इन दोनों ही कार्बन पर यहाँ पर दो ओ OH और यहाँ पर दो सी एल तो पहले तो यहाँ पर सी एच सी एल और सी एल और इस कार्बन पर अगर दो ओ एच ग्रुप आ जाएँगे तो यह अनस्टेबल हो जाएगा, जिसकी वजह से यहाँ पर डिहाइड्रेशन होगा और हमें यहाँ पर सी डबल ओ यानी कीटोन मिल जाएगा। तो यह हो गया हमारा इस रिएक्शन में प्रोडक्ट एफ। अब इसने बोला है कि अगर हम इसकी रिएक्शन करा दें विथ एक्सेस ऑफ के ओ एच तो क्या होगा? तो पहले तो ये जो के ओ एच है ये इस क्लोरीन को रिप्लेस कर देगा, तो इस कार्बन पर आ जाएंगे दो ओ एच ग्रुप, तो ये अनस्टेबल होगा, तो वहाँ पर हमें एल्डिहाइड मिल जाएगा जब डिहाइड्रेशन हो जाएगा। तो हमारा जो प्रोडक्ट होगा वह होगा यहाँ पर सी ओ, यहाँ पर सी एच ओ। लेकिन जैसा कि इसने बोला है कि यहाँ पर एक्सेस ऑफ के ओ एच है, तो फिर से के ओ एच की प्रेजेंस में क्या होगा, यहाँ पर हो जाएगी इंट्रामोलिकुलर कैनिज़ारो रिएक्शन। ऐसा इसलिए क्योंकि इसमें यानी कि इस मॉलिक्यूल में एक भी अल्फा हाइड्रोजन नहीं है, तो बेस की प्रेजेंस में हो जाएगा इंट्रामोलिकुलर कैनिज़ारो रिएक्शन। तो कैनिज़ारो रिएक्शन क्या होगा, यहाँ पर जो कीटोन है इसका रिडक्शन हो जाएगा अल्कोहल में, और ये जो सी एच ओ है इसका ऑक्सीडेशन हो जाएगा salt of corresponding carboxylic acid में। तो हमारा जो प्रोडक्ट होगा वह होगा बेंजीन, इस पर आ जाएगा सी एच ओ एच, यहाँ पर सी डबल ओ के। तो यह हमारा रिएक्शन में प्रोडक्ट हो गया जी। तो अब अगर हम अपना थर्ड क्वेश्चन देखें सबसे पहले, तो थर्ड क्वेश्चन हमसे पूछा गया है जी इज, तो हमें बताना जी क्या है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं जी हमारा यह है, तो इसे हम लिख सकते हैं P H C H O H C W K. तो ये हमें यहाँ पर दिया गया है इन ऑप्शन डी, तो हम कह सकते हैं हमारा राइट आंसर ऑप्शन डी। तो इस तरह से हमारा क्वेश्चन थर्ड हो जाता है। फर्स्ट क्वेश्चन में हमसे बोला गया है सेलेक्ट ट्रू स्टेटमेंट, तो यहाँ पर डी के बारे में बात की गई है, तो हम देखते हैं डी क्या हमारा। डी हमारी एक एल्काइन है, ये रही, जो कि कुछ इस तरह हम यहाँ पर बना लेते हैं अपने पास में।
यहाँ पर ये बेंजीन हो गई, C triple bond C H. तो ऑप्शन ए में उसने कहा है when D is treated with deuterium in presence of palladium and BSO4 it gives cis alkene. तो यह हमें पता होना चाहिए कि जब हम पैलेडियम और BSO4 के साथ इसका रिडक्शन कराएंगे तो वहाँ पर हमें सिस अल्कीन मिलती है, इसलिए ऑप्शन ए सही है। और जब हम इसका सोडियम और लिक्विड अमोनिया के साथ रिडक्शन करते हैं तो वहाँ पर हमें ट्रांस अल्कीन मिलती है, इसलिए ऑप्शन बी भी सही है। तो यहाँ पर जो हमारा राइट आंसर होगा वह होगा ऑप्शन सी, यानी कि बोथ। इस तरह से हमारा क्वेश्चन फर्स्ट भी हो जाता है। अब सेकंड क्वेश्चन में हमसे बोला गया है ट्रू अबाउट ईज। तो हमारा ई क्या था यहाँ पर, ई हमारा एसिटोफिनोन, तो हम ई को यहाँ पर बना लेते हैं। ई है हमारा एसिटोफिनोन यानी कि बेंजीन, और इस पर C double bond O C H three. अब ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन ए में इसने कहा है it gives positive Fehling test, तो फेलिंग टेस्ट देते हैं एल्डिहाइड जबकि ये कीटोन है, इसलिए ऑप्शन ए गलत है। ऑप्शन बी है it does not give positive test with Brady's reagent, यह होता है टू कॉमा फोर डाइनाइट्रोफेनिल हाइड्राजीन जो कि कार्बोनिल कंपाउंड के साथ रिएक्शन देता है, जबकि इसने बोला है it does not give positive test. इस तरह से हमारा ऑप्शन बी भी गलत है। ऑप्शन सी में है it gives positive iodoform test, तो जैसा कि हम देख रहे हैं यहाँ पर है C O C S C group, तो यहाँ पर क्या होगा जब हम इसकी रिएक्शन करा देंगे आयोडीन और बेस के साथ यानी कि एन ए ओ एच, तो हमें मिलेगी आयोडोफॉर्म। इस तरह से हमारा जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन सी, यानी कि आयोडोफॉर्म टेस्ट देगा। इससे हमारा सेकंड क्वेश्चन भी हो जाता है। तो यहाँ पर हमने फर्स्ट, सेकंड और थर्ड क्वेश्चन कर लिया। इससे हमारे पूरा क्वेश्चन हो जाता है।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।